तो इस सेक्शन में मैं आपको कुछ ऐसी तस्वीरें तस्वीरों के ज़रिए दिखाऊंगा कि Temperature Inversion के नुकसानात कितने होते हैं। बाज़ मरतबा तो बहुत ही सीरियस बात हो जाती है ये, बहुत सारे लोग मर जाते हैं और अगर उस वक्त फ़ौरन ना मरें तो बाद में मर जाते हैं। हमारे पास अमेरिका में एक कलर होता है, वो ये कि अगर उनको ऑरेंज कलर डिक्लेयर कर दें, इसका मतलब हवा इतनी ख़राब है, वो कहते हैं कि जी आप जितने बूढ़े लोग हैं, जितने भी यंग लोग हैं, बच्चे जितने भी हैं छोटे छोटे, वो घर में बैठे रहें बंद करके खिड़कियाँ। ये अमेरिका की बात बता रहा हूँ, लेकिन उसकी वजह उनका ट्रांसपोर्टेशन और फिर पोल्यूशन वगैरह सब है। तो वो चीज़ें यहाँ भी होती हैं। उसी की वजह से जो मैंने एज एक्सपेक्टेंसी की बात की थी, वो यहाँ पे कुछ ज़्यादा हो जाता है क्योंकि फिर उसकी प्रोटेक्शन नहीं होती। कोई ऐसा नहीं होता कि टीवी के अंदर एक ऑरेंज फ्लैग आ गया कि जी हवा ख़राब है बाहर, आप घर बैठे रहें, तो उसकी वजह से थोड़ा सा नुकसान शायद ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन बहरकैफ हर जगह होता है, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है। चाइना की अब एग्जाम्पल देखेंगे, लंदन की एग्जाम्पल देखेंगे, ये सब जगह यहाँ। तो मैं ये Temperature Inversion को तस्वीरों के ज़रिए आपको समझाऊंगा कि कैसे होता है। अब ये सैन फ्रांसिस्को की है। अब ये सैन फ्रांसिस्को सिटी जो है वो लेफ्ट पे, राइट साइड पे पैसिफिक ओशन है। पैसिफिक ओशन से जब शाम हुई, चूँकि अब अब वो उल्टा हो गया ना, पहले तो हवा चल रही थी साहिल से ज़मीन तक के, शाम जैसे हो, हो जाती है रात को तो वो उल्टा चक्कर शुरू हो जाता है। लेकिन जब तक के शुरू नहीं हुआ उस वक्त इसका मतलब है कि पानी की जो वो है टेम्परेचर, अब वो साहिल से ज़्यादा गर्म हो गया। दिन में तो उल्टा होता है, शाम में उल्टा हो जाता है। तो वो फिर वहाँ से जो इवेपोरेशन शुरू होता है ना गर्मी की वजह से, वो फिर कंडेंस हो जाता है। कंडेंस होके फिर ये फॉग बनती है, फिर फॉग जो है फिर ज़मीन में आना शुरू होती है। देखें कैसा फ्रंट है, बिल्कुल ऐसा फ्रंट। बल्कि आपको एक और तस्वीर दिखाऊं, ये देखें, ये भी सैन फ्रांसिस्को की है, गोल्डन गेट ब्रिज की, कि ये पूरा ऐसा कहर है जो कि आ रही है उससे, समंदर से। तो कहर इटसेल्फ is not bad, वो तो सिर्फ पानी की बूंदें हैं, वो कोई मसला नहीं होता। लेकिन ये जब ऊपर आ जाती है ना शहर, और ये रोज़ होता है बिला नागा, हर शाम को ये होता है ये कहानी सैन फ्रांसिस्को में। बहुत ही कम ऐसा एक आध दिन होगा साल में कि जब ये ना हो। जब भी मैं गया हूँ तो हमेशा वहाँ पे इतना सारा कोहर छाया रहता है रात को। दिन में बिल्कुल साफ सुथरा, बड़ा ज़बरदस्त, सब चीज़ें बहुत अच्छी। रात जैसे हुई है कोहर आ जाती है। कोहर की अपनी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कोहर होने की वजह से चूँकि वार्म होती है वो, तो इसका मतलब जितनी भी नीचे से जो हवा है वो ऊपर नहीं जा पाती, वो बिल्कुल उसको कैप लग जाता है और फिर सारे शहर में पोल्यूशन ज़्यादा हो जाता है। सैन फ्रांसिस्को इतने ज़्यादा पोल्यूटेड जगह नहीं है, लेकिन इसका एग्जाम्पल का मैं बता रहा हूँ कि किस तरह ये कोहर से Temperature Inversion हो जाता है। अब बाकी देखें, ये एल ए देखें, ये बिल्कुल जो कैप लेयर है, Temperature Inversion लेयर है, उसके पैरेलल ये फोटो खींची गई। ऊपर देखें वो पीछे माउंटेन्स हैं, उनको कहते हैं सेंटा एना माउंटेन्स। जब अगर आप शहर में हो ना, आप वो देखें कितनी बड़ी बड़ी वो है, ये नीचे से ऊपर तक क्या आपको नज़र नहीं आ रहा इसका बेस इन माउंटेन्स का। लेकिन अगर आप एलए में होंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि वहाँ वहाँ पहाड़ हैं, बिल्कुल छुप जाते हैं, बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं। कभी बारिश हुई तो ये सारा पोल्यूशन ख़त्म हुआ तो फिर नज़र आता है और यहाँ तो पहाड़ी भी है, फिर लोग वहाँ पे पहाड़ी पे जाते हैं, घूमते फिरते हैं। अदरवाइज़ ये हशर होता है एलए का, और तकरीबन रोज़ ही हशर यही होता है। वही Temperature Inversion की बात है कि वो सूरज जो है वो छोटे से एंगल पे आता है गुरूब होने से पहले, ऊपर बिल्कुल गर्म हो जाती है हवा और नीचे वाली हवा जो है ऊपर नहीं जानी चाहती पाती। और इतनी ज़्यादा ट्रैफिक है, इतना ज़्यादा पोल्यूशन है, ट्रांसपोर्टेशन पोल्यूशन है एलए में। उसका कलर भी एक बड़ा स्पेशल कलर है, मैं आपको जाके बाद में समझाऊंगा कि पी एन पॉलीएक्रिल नाइट्राइल उसकी ख़ास पोल्यूशन है जो कि बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है, जिसकी वजह से ये कलर एलए का ये आता है। ये लंदन फॉग बड़ी मशहूर है ये कहानी उन्नीस सौ बावन की। लंदन अपने ज़माने का तो बहुत बड़ा शहर था ना, तो शहर जैसे बढ़ना शुरू हुआ, ख़ास तौर पे वर्ल्ड वॉर के बाद एकदम से कंस्ट्रक्शन शुरू हुई 1947 में। London, majority of London was destroyed, बिल्कुल जर्मनों ने उनको मार मार के भूसा बना दिया था उनका तो, लेकिन वो बहरहाल सर्वाइव हो गए किसी तरीके से वर्ल्ड वॉर टू में। तो उसके बाद उन्होंने कंस्ट्रक्शन दोबारा शुरू की, सफाई हो रही है, कंस्ट्रक्शन हो रही है, तो कितना सारा पोल्यूशन उसकी वजह से था। अब उनके लिए एनर्जी की ज़रूरत थी, तो उन्होंने अपने जो पावर प्लांट है ना वो बिल्कुल शहर के करीब ही लगा दिए। चार पांच जितने भी पावर प्लांट थे, मुझे पता नहीं कितना नंबर था, वो सब कोयले से चलते थे। लंदन में, इंग्लैंड में कोयला बहुत ज़्यादा है, तो वो सारे कोयले से ला के उन्होंने चलाए। अब वो चार पांच वो हैं, और सर्दियों में वही कहानी जो मैंने आपको पहले बताई, Temperature Inversion हुआ, ये कंस्ट्रक्शन हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, कोयले जल रहे हैं, तो क्या हो गया, ये हशर हुआ था जो आप तस्वीरों में देख रहे हैं। इसमें कई हज़ार लोग, चार हज़ार पाँच सौ के करीब लोग वहाँ पे मरे थे इसी फॉग के अंदर। एक फॉग की बात बता रहा हूँ, कोई साल भर के फॉग की बात बता नहीं रहा। उस वक्त ये चर्चिल भी बड़े मशहूर थे उस ज़माने में। चर्चिल ने अभी अभी जंग जीती थी, तो अपने घर से जब ऑफिस पहुँचते थे ना, बिल्कुल बदहाल हो जाते थे, खांसी से, इससे उससे, वो ऐसे अपने हाथ में रुमाल लेके वो चलते थे अपने, कि वो इतना ज़्यादा उसमें वो वो पोल्यूशन था उसके अंदर। तो ये लंदन किया, अब तो उन्होंने बाहर कर दिए। अब ये बाकी देखें, बीजिंग के हशर देखें, जो लेफ़्ट साइड पे है वही पिक्चर है, वही जगह की पिक्चर है, एक गर्मियों में और एक सर्दियों में, और फ़र्क देखें कितना ज़्यादा है उसके अंदर। अब कुछ दिनों पहले बीजिंग ओलंपिक्स हुए थे, वो राइट हैंड साइड पे जो पिक्चर थी वो हशर था। जो हमारे पास चाइनीज़ स्टूडेंट पढ़ने आते थे अमेरिका में, उनको हम आसमान दिखाते थे, वो आसमान का कलर ब्लू है, वो तो कहते हैं ऐसा कलर तो हमने कभी देखा ही नहीं था, हम तो समझे थे वही कलर होगा जो राइट हैंड साइड पे कलर ब्राउन कलर हुआ होता है। बहुत जगह बीजिंग तो एक शंघाई जाएंगे तो और भी गड़बड़ है, पॉपुलेशन डेंसिटी सारी चीज़ें इतनी सारी उनके पास हैं। तो उसके लिए जब ओलंपिक शुरू हुआ तो उन्होंने कहा ये इसमें लोगों को कैसे बुलाएंगे, तो उन्होंने अतराफ़ की सारी इंडस्ट्री बिल्कुल बंद कर दी।
और उसके अलावा जितने भी कोल बर्निंग पावर प्लांट थे उनको ख़त्म करके उनको गैस से चलाना शुरू कर दिया। तो सिर्फ ये दो एक्शंस की वजह से बीजिंग की फ़िज़ा इतनी बदल गई है कि कोई हद नहीं। और सारा पूरा ओलंपिक हुआ, लोगों ने एंजॉय किया सब चीज़ें। तो ये अगर एक वक्त के लिए कर सकते हैं तो सारे वक्त के लिए क्यों नहीं कर सकते? उसमें थोड़ा सा वो कल्चरल चीज़ें भी होती हैं, इन्वेस्टमेंट भी होता है। ये शंघाई है साहब, ऐसी शंघाई है कि इससे ज़्यादा एक ज़माने में खूबसूरत शहर ही नहीं होता था कोई भी, और अब भी इतनी खूबसूरती उसमें भी है। बिल्कुल बीच में से दरिया जाता है और उस तरफ आधा शहर इधर है, आधा शहर उधर है। दूसरी तरफ वो देखें आप जो टावर देख रहे हैं उसमें एक पर्ल टावर है, बहुत ही खूबसूरत किस्म का टावर है। ऊपर जाके आप देखें, सारा शहर देखें, लेकिन ये असर हो जाता है Temperature Inversion की वजह से। अगेन प्रॉब्लम ये है कि उनकी पॉपुलेशन डेंसिटी बहुत ज़्यादा है। पॉपुलेशन डेंसिटी की वजह से गाड़ियाँ हैं, ये हैं, वो हैं, सब चल रही हैं, और वो ज़रा सा टेम्परेचर ऊपर से फ्लक्चुएट हुआ, वो जितने भी सारा पोल्यूशन है पूरे के पूरे शहर को लपेट में ले आता है, और फिर ना कुछ नज़र आता है ना कुछ होता है। और जो हेल्थ प्रॉब्लम, जो साइनस, जो साइन ट्रेकिया प्रॉब्लम जो है वो अलग से उससे निकल आते हैं। तो ये ये ऐसी चीज़ें हैं कि जिसका कंट्रोल बहुत ही प्लानिंग के साथ करना पड़ता है, वरना ये हशर हो जाता है।